इस व्यूंच मेरे मेरे चैनल में आप सबी लोगों का बहुत बहुत सAST deuxmotip इताब आदे में आप लोगों के लिए बनाओंगी खीरे का नास्ता इसके लिए मैंने यह 3 खीरे लिये और दोके दो लिया एक कटोरी दही लिया थोड़ा सा नमक है थोड़ी से चिली फ्लेक्स लिये और भूट थोड़ी से हमने चीनी को लिया और इसके साथ हमें चैनी होगा इनों आप इनों की जगए बेकिंग सोडा भी यूज कर सकते हैं चलिया सबसे पहले मैं क्या करूंगे खील लेती हैं खील लेती है है अगर आप लोग छिलक रहताना नहीं चाहते है लिए उसको मैं निकालकर रख दिया आए जिससे कभी हमारा कीरे में परन आए कभी भी जब्ति खीरे का कुछ बनाइक तो यह कीरे का जो चुल देखे वह जरूर को निकाल दें आपकी ज़ो भी डिस बनाएंगे तो आपकी वह कड़ में बनेगी इससे आपका ठेश्ट भी खराब हो सकता है इस तरह से मैं घीरे को सारी खीरों को चील देती हूं कि इस तरह से चील लेंगे चीलने के बाद काटेंगे चोटे चोटे पीसों में काट लेना है मिक्सी के जाल ले लेंगे इसमें छोटे-चोटे टुकड़े करके इस तरह से ढाल देंगे कबर करके ग्राइंड कर लिए इस तरह से मिक्सी में यह अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है इस तरह से चलिए अब हम क्या करेंगे इसको एक चांड लेंगे ताकि जो इसमें जो बीज खीरे के बीज बगार हुए गारिण था अब हमारे निकले के लिए इसमें था लिए लागा इसमें निकाल देंगे इसके जो बीज बगार है इसमें रह जाएंगे चलिके नदर हमारे इडिकी इस तरह से सबसे पहले डालेंगे सूजी बेशन को डालेंगे मिक्स करेंगे कि यह बंती टेश्टी नास्ता बनके तयार होगा अब खीरा तो आप सबको पताएं हमारे शरीर के लिए किUTना फायदे-मंद हैं इसे व्मारे में कि पानी की कमी को दूर करता है और यह ठंडक देता हैं मारे इसमें बहुत साधे फायदे हैं खीरे का सेवन जरूर करना चाहिए इस समय खीरा भी बहुत अच्छा आरा है आप पहाड़ी कीरा ले लो बहुत जादा टेश्टी खीरा आप खीरे की कोई भी टिस्स बनाएं आप बहुत अच्छी और टेश्टी बनती है इस तरह से अभी सूजी हमारी फूलेगे हमें यह पतला लग रहा है सूजी हमने डाला है बेशन डाला है यह हमारा फूलेगा तो इसमें पानी की मात्रा मलब खीरे का जो हमने रस डाला था वो ठीक रहेगा अगर नहीं ठीक रहा तो हम थोड़ा से इसमें पानी या दही और एट करें चिनी को डालेंगे थोड़ी सी चीनी डालेंगे थोड़ी खट्टा मेठा टेश्ट आये इसमें पालोड़ा लेंगे ह सिह 00ोट थोड़ा डालेंगे नमक को थोड़े से डालेंगे चिली फ्लेक्स मिक्स करेंगे अगर आपके पास दही नहीं है तो आप बाचान दही नहीं है तो आप दही की जगे नीबू भी यूज़ कर सकते नीबू से भी इसका टेश्ट बहुत अच्छा आएगा इस तरह से आप इसे रश्ट होने के लिए रखेंगे 5-10 मिनट के लिए रख देंगे रख देंगे साइड में जब तक इसका रश्ट हो रहा है हम देंगे यह कटोरियां आज हम बनाएंगे नास्ता कटोरियों में इसके लिए हमने यह कटोरियां ले लिए इस तरह से आप प्रोटी बड़ी कोई सीबी कटोरियों को मच्छे से चिकना कर लेंगे तिससे नास्ता निगाले में हमारे असानी हो इस तरह से सारी कटोरियों को हम ग्रीज कर लेते हैं कर लेंगे दिखे तैयार करके रख लिया रखाये सब हम ने को रखते एकसाइट वे अपने बेटर को देख लेते दस से बंदर मिननट हो आशेबे गजय से टिशके उष्ट हम चाह चलिए इसारे सहे में चाहिए पानी बगयरा कोई डालने की जरुवत नहीं है अब हम लेंगे थोड़ा से इसमें डालेंगे इनो आप इसकी कोई सा भी इनो ले सकते हैं यह वाला लेमन इनो लेंगे बही जादे अच्छा लागेगा इसमें कोई भी फिलेवर का और डालेंगे तो इसका टेस्ट खराब हो सकता है यह हम प थोड़ा सा डालेंगे खीरे का पानी इस तरह से लेगे मिक्स करेंगे हलके हाथों से चलाना है कि सारी जगे मिक्स हो जाए अची तरह से अब लेंगे इने कटोरियों में एक कटोरियों में डालते जाएंगे कटोरिया घड़ाइंगे कडाय में हमने पानी को व्हाइल ओन के ली रख दिया है इसको ऊपर रखेंगे कका ड़कर को तरह से घुबी यायो में बैटर को हम डाल ले एस तरह से एक कटोरियों में उसकर से डालेंगे का आ 교 कि थोड़ी से टैप करेंगे तक इसमें जो यहार बावल सो वह निकल जाए भार इस तरह से तरके सारी कटोरिया बढ़ लेते हैं कि इतनी हमें खाली चाहिए ताकि यह उपर तक होगा काफी कटोरियां उपर तक भर सकती है इसमें हम थोड़े से डालेंगे अच्छी लगने के लिए तो एक दो दो किसमिस को लगाएं ताकि जो देखने में कटोरिया हमारी अच्छी सी लगे कडाई में पानी उप में उबाला चुका है अच्छी तरह से अब हम इसमें करेंगे आपके पास जो भी चन्नी हो जाली हो और को भी चीज हो आप उसको उपर डग सकते मैंने यह दूद्वाली जाली ले लिए जो दूद के उपर ढ़ते हैं इसको हम इस तरह से इसके उपर रखेंगे अब एक कटोरी को उठाएंगे अमने एक कटोरी हम इसके चारों तरफ रख देंगे थोड़ी दूरी बनाके रखें ताकि यह हमारे जल्डी से बन सके एक दम सटाके ना रखें पास पास में करेंगे 10 मिनट के लिए कवार कर देंगे बीच में चेक करेंगे किसे दश मीनट हो गए लखेंवे चेक कर लेते हैं कि पीली में अगर मतलब कुछ भी नहीं लग रहा है तो इसका मतलब बन चुकी है यह थोड़ा सा लग रहा है अभी थोड़ी से अंदर से कच्छी है अभ त्रणान के बिद को ऩूरे मिân को त्यारर है ज्टान को ऐसे तारिकेश को करेंगे बन अब ये ठंडा होने के बाद काटोरिये से निकालेंगे कि देच्छा से सारी कटोरियें मारी थंडीये हो चुकी है अच्छी तरह से यह जब भी चुका इस तरह से एको तोरीर, आप बनाए और इस तरह से देखिए आप निकाल के खाना चाहेँ निकाल के खाएं बड़े आराम से निकलेंगे इस तरह से निकल के कितनी सुनदर देखने में लग रही है कि वीडियो मेरी अच्छी लगते है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब करें कमेंट करके हमें जरू बताईए कि हमारी रेस्पिया आप लोगों को कैसी लगती है चलिए मिलते एगली नई रेस्पि के साथ वीडियो देखने के लिए थैंक्यू